और क्या हाल है मेरे दोस्तों, मैं आप सभी दोस्तों का shweta paak kala में स्वागत के साथ साथ अभिनंदन करती हूँ। आप लोग कैसे हो? आज shweta paak kala में बना सिंघाड़े के आटे के द्वारा तैयार हलवा रेसिपी, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगी। सबसे कम सामग्री के द्वारा इस हलवा को आप बना के तैयार कर सकते हैं। सिंघाड़े के आटे के द्वारा तैयार हलवा की रेसिपी पूरी तरीके से फलारी है। आप इसको किसी भी व्रत उपवास में बना के अपने खाने में शामिल कर सकते हैं। आप प्रसाद के लिए भी इसको बना के और प्रसाद में भी बांट सकते हैं। फिर आप इसको दही के साथ खाइए, दूध के साथ खाइए या इसी तरीके से अपने खाने में शामिल कर सकते हो। चलो दोस्तों, हम आप इसको मिलके बनाना शुरू करते हैं। सिंघाड़े के आटे के द्वारा हलवा को बनाने के लिए सबसे पहले हमने आधी कटोरी singhare ka atta लिया। इसी के द्वारा हलवा को बना के तैयार करेंगे। singhare ka atta बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है। आप इसको किसी भी व्रत उपवास में अपने खाने में शामिल कर सकती हैं। आधी कटोरी हमने singhare ka atta लिया है तो आधी कटोरी इसके अंदर हमने चीनी का उपयोग किया है और एक से डेढ़ टेबल स्पून हमने इसके लिए देसी घी का उपयोग किया। सबसे कम सामग्री में यह हलवा बन के तैयार हो जाता है। गैस पे हमने एक पैन रख दिया, पैन गर्म हो गया तो इसके अंदर एक टेबल स्पून देसी घी को डाल देते हैं। घी अच्छी तरीके से मेल्ट हो गया तो इसके अंदर हमने सिंघाड़े के आटे को डाल देना है। आटे को हमने गैस की लो फ्लेम पे भून के तैयार कर लेना है। जब लो फ्लेम पे आप आटे को भून के तैयार करेंगे तो ये अच्छी तरीके से अंदर तक आटा भुन जाता है और इसके द्वारा बना हुआ हलवा बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होता है। व्रत उपवास फलारी बहुत सारी रेसिपी हमने आपके साथ हमारे चैनल पर शेयर की, आप वहां से उनको देख सकते हैं। आटे को भूनते हुए लगभग चार मिनट हो गए। इसको एक से दो मिनट तक और भून के तैयार कर लेते हैं। इस तरीके से देखिए आटे का अच्छा सा कलर आ गया। इतना इसको हमने भून के तैयार करना और ज़्यादा इसको हमने नहीं भूनना है। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं। एक से दो मिनट तक हमने इसी के अंदर इसको चला लेना है और इसको रखे हुए लगभग पाँच मिनट हो गए, थोड़ा सा ठंडा हो गया। अब हमने एक छन्नी ले लेनी है और जो हमने सिंघाड़े के आटे को भून के तैयार किया, पूरे आटे को इस छन्नी के अंदर निकाल लेते हैं। इसको अच्छी तरीके से हमने छान के तैयार कर लेना है। आप इसको इस तरीके से छान के तैयार कर लेंगे तो जो इसका हलवा बन के तैयार होगा उसके अंदर कोई भी गांठें नहीं होंगी। और इस तरीके से देखिए हमने इसको छान के तैयार कर लिया है। इस तरीके से जब आप आटे को तैयार कर लेंगे तो इसका हलवा एकदम से परफेक्ट बन के तैयार होता है। पूरे आटे को वापस से हमने उसी पैन के अंदर निकाल लिया है। अब इसके अंदर हमने पानी को डाल देना है। तो आधी कटोरी सिंघाड़े के आटे के अंदर हमने दो कटोरी पानी का उपयोग किया है। एक कटोरी पहले डाल देते हैं, आधी कटोरी इसके अंदर हमने और डाल देना है। इसको अच्छी तरीके से मिला लेते हैं। थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो आधी कटोरी इसके अंदर हमने पानी को और डाल देना है। तो आप इस तरीके से रेशियो देखिए कि जितना हमने आटा लेना उसके चार गुना इसके अंदर हम पानी का उपयोग करेंगे। अब इसके अंदर जो हमने आधी कटोरी चीनी ली है, पूरी चीनी को डाल देते हैं, अच्छी तरीके से मिला दिया। मिलाने के बाद इस पैन को हमने रख देना है गैस पे और गैस पे इसको चलाते हुए हमने पका के तैयार कर लेना है। जैसे जैसे ये पकता जाता है वैसे वैसे गाढ़ा होता जाता है।
गैस पे रखने के बाद इसको हमने गैस के मीडियम फ्लेम पे पका के तैयार किया। कुल पकने में लगभग चार मिनट का समय लगा और ये देखिए गाढ़ा हो गया, इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया। अब हमने इसको कवर करके गैस की लो फ्लेम पे करीब दो से तीन मिनट तक पका के तैयार कर लेना है। गैस की फ्लेम पकाते समय एकदम से लो रखनी है। जब तक ये पक के तैयार होता है, इधर थाली पे हमने घी लगा लेना तो थोड़ा सा घी डाल देते हैं थाली पे, अच्छी तरीके से इसको हमने फैला दिया है। इसको रख देते हैं साइड में। अब जो हमने हलवा पका रहे थे इसको पकते हुए लगभग दो मिनट हो गए हैं। जब ये हलवा अच्छी तरीके से पक के तैयार हो जाता है तो इसके अंदर से बड़े-बड़े बबल्स आने लगते हैं। देखिए इस तरीके का, तो इससे पता चल जाता है हलवा पक गया है। अब थोड़ा सा घी जो कटोरी के अंदर बचा था आधा टेबल स्पून, इसको भी इसके अंदर डाल देते हैं। अब हमने घी को हलवे के अंदर अच्छी तरीके से मिला देना है। मिलाने के बाद देखिए हलवा बन के तैयार हो गया। गैस की फ्लेम को बंद कर देते हैं और पूरे तैयार हलवे को हमने थाली के अंदर निकाल के रख लेना है। निकालने के बाद इसको चारों तरफ एक जैसा हमने फैला देना। आप चाहें तो इसके ऊपर ड्राई फ्रूट इसी समय डाल दीजिए, जिससे हलवा के ऊपर आसानी से ड्राई फ्रूट चिपक जाए। पर अभी इसको हमने एकदम से प्लेन बना के तैयार किया। इस तरीके से इसको आधे घंटे के लिए रख देते हैं। आधे घंटे बाद इसको हमने छोटे टुकड़े में कट करके तैयार कर लेना है। तो इस तरीके से देखिए इसको हमने कट करके तैयार कर लिया। एकदम से परफेक्ट ये हलवा बन के तैयार हुआ। एक बार आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। आप इस तरीके से हलवा को तैयार करके प्रसाद के रूप में आप बांटिए या फिर कोई व्रत उपवास रखते हो उसमें भी बना सकते हैं। Navratri में बनाइए, Ekadashi में बनाइए या फिर कथा पूजा में भी बना के तैयार कर सकते हैं। और इस तरह देखिए एकदम से ये परफेक्ट हलवा बन के तैयार हुआ है। गार्निशिंग के लिए ऊपर से थोड़े से आप काजू डाल लीजिए, पिस्ता डाल लीजिए या फिर बादाम डाल लीजिए और इस हलवा को निकाल के एक प्लेट के अंदर रख लेते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगती है, वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। स्वाद के साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए। हेल्दी बनाइए, हेल्दी खाइए। आपने अपना कीमती समय निकाल के हमारा ये वीडियो देखा, इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत शुक्रिया।